Kalakriti the artipreneur YouTube channel पे आपका स्वागत है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे यहाँ पे रेड कलर में सब्सक्राइब बटन है, इसको प्रेस कीजिए और इसके बाद ये बेल आइकन है, इसको भी प्रेस कीजिए। यहाँ पे ऑल पे क्लिक कीजिए तो आपका नोटिफिकेशन बटन भी ऑन हो जाएगा। Hello friends, Radhe Radhe. Friends, आज मैं इस ड्रेस का मैचिंग का मुकुट बनाना बताऊंगी। तो आप देख सकते हैं मुकुट जो है बहुत ही प्यारा है, बहुत ही अलग है। यहाँ पे हमने मोर पंख बनाने की कोशिश की है तो इसकी चोंच जो है बिल्कुल थ्री डी में बाहर की तरफ आई है, आंखें लगाई है, पीछे मोर पंख है, फैलाए हुए मोर पंख है। तो इस तरह से लग रहा है, बहुत ही ज्यादा सुंदर लग रहा है और बहुत ही खिल के आया जब हमने ये कान्हा जी को पहनाया। और इसकी ये ड्रेस है, ये देखिए मैचिंग की जो इसकी ड्रेस है ये बहुत ही प्यारी है। ये मैंने ऑलरेडी मेरे चैनल पे बनाना बता दिया है, इसका वीडियो जो है ऑलरेडी अपलोड है, तो उसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और अभी आपको ऊपर आई बॉक्स में भी दिख जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो ड्रेस है और ये जो मुकुट है ये मैं सारे नंबर में बनाना बता रही हूँ। तो आपके पास जो भी कान्हा जी का साइज है आप आराम से ये ड्रेस और ये मुकुट जो है बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए ड्रेस जो है मैंने कान्हा जी को पहनाई हुई है, तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा प्यारी लग रही है। यहाँ पे देखिए मोर का फेस जो है वो बहुत ही अच्छा लग रहा है, पूरे फेदर्स जो है मोर ने फैलाए हुए हैं। तो इस तरह का लुक हमने देने की कोशिश की है और बहुत ही ज्यादा ईजी है बनाने में। तो आप प्लीज मेरे कहने पे एक बार ये ड्रेस जरूर बनाइए। अब फ्रेंड्स मैं आपको ये बताती हूँ कि मुकुट जो है छोटा या बड़ा कैसे बनाएंगे। तो ये पहले हमने एक चीज जो है इसका बनाया, वो है एक स्ट्रिप बनाई थी जिससे हमारी ये पगड़ी बनती है, बेस जो है मुकुट का वो बनता है। तो उसमें मैंने आपको बताया है कि छोटे साइज के लिए कैसे बनाएंगे, बड़े साइज के लिए कैसे बनाएंगे। तो जब आप वीडियो देखेंगे तो उसमें आपको पता चल जाएगा। इसके बाद देखिए फेस है, ये फेस जो है मैंने पूरा ट्रिपल क्रोशिया से बनाया है। अगर आप ये छोटा बनाना चाहेंगे फेस छोटे मुकुट के लिए तो आप इसको डबल क्रोशिया का बना सकते हैं और बड़े के लिए आपका ट्रिपल क्रोशिया में ही चल जाएगा छह नंबर तक की ड्रेस के लिए। और अगर उससे भी बड़ा करना है तो आप डबल क्रोशिया की दो लाइंस कर दीजिएगा, पहली लाइन भी डबल क्रोशिया की और उसके बाद एक और लाइन बना दीजिएगा डबल क्रोशिया की। तो इस तरह से फेस जो है बड़ा हो जाएगा। इसके बाद ये जो थर्ड एलिमेंट था वो है कलगी। कलगी में देखिए मैंने यहाँ पे डार्क ब्लू कलर की दो लाइन बनाई है और उसके बाद लाइट ब्लू कलर की एक लाइन और उसके बाद ग्रीन कलर का वर्क किया है। तो अगर आप छोटा मुकुट बना रहे हैं तो कलगी में ये ब्लू कलर में एक ही लाइन बना लीजिएगा और अगर बड़ा मुकुट बना रहे हैं तो इसका डार्क ब्लू कलर की या तो तीन लाइन कर लीजिए या फिर लाइट ब्लू कलर की ही दो लाइन कर लीजिए। तो इस तरह से आप कलगी को जो है अपने हिसाब से बड़ा कर सकते हैं। तो मैंने अब आपको बता दिया कि किस तरह से हम जो है इस मुकुट को छोटा बड़ा बना सकते हैं। मेन पार्ट जो है इसका पगड़ी होती है, जो बेस होता है, वो मैंने वीडियो में बताया है कि आप छोटा और बड़ा कैसे कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मुकुट बनाना स्टार्ट करते हैं। मुकुट बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे डार्क ब्लू कलर की ऊन ले ली है। तो अब देखिए धागा जो है हम क्रोशे में ऐड करेंगे। इस तरह से धागे को रोटेट किया।
और यहाँ पे हमने क्रोशिया में इसको ऐड कर दिया है। अब इसके बाद देखिए हमें चेन्स बनानी है, तो उनचास चेन्स बनाऊंगी प्लस थ्री, तो उनचास प्लस थ्री बावन चेन्स बनाऊंगी। तो ये चेन्स बना के मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उनचास चेन्स ले ली है मैंने यहाँ पे इस तरह से। अब यहाँ पे अंगूठा रख लूंगी उनचास नंबर चेन पे और मैं तीन चेन और लूंगी, एक दो तीन, तीन चेन्स ले ली है। ये जो तीन चेन हमने एक्स्ट्रा ली है ये हम एक डबल क्रोशिया मानेंगे और ये एक डबल क्रोशिया की हाइट की ही होती है। तो ये तीन चेन हमारी एक्स्ट्रा है। अब इसके बाद देखिए हमें डबल क्रोशियाज डालने हैं, तो जहां पे मैंने अंगूठा रखा है वो बेसिकली फोर्थ चेन हो जाएगी। हम अगर काउंट करेंगे तो तीन चेन हमने छोड़ दी थी और जो हमने एक डबल क्रोशिया माना, और चौथी चेन जो है फोर्टी नाइन्थ नंबर चेन, उसमें मैंने अंगूठा रखा हुआ है, उसमें मैं डबल क्रोशिया डालूंगी। डबल क्रोशिया कैसे डालते हैं, क्रोशिया में एक फंदा है, इस तरह से दो फंदे किए। अब मैं फोर्टी नाइन्थ नंबर चेन में क्रोशिया डालूंगी, धागे को निकालूंगी तो तीन फंदे हो गए। अब मैं तीन का दो करूंगी और ये दो फंदों को एक साथ लेके एक कर दिया। तो इस तरह से डबल क्रोशिया डाला है। नेक्स्ट चेन में भी डबल क्रोशिया डालूंगी, फिर से आपको दिखा देती हूँ। दो फंदे किए, नेक्स्ट चेन में क्रोशिया डाला, धागे को निकाला, तो देखिए तीन फंदे हम शुरू के दो फंदे एक साथ कर लूंगी, अब ये दो फंदे भी एक कर लूंगी। तो इस तरह से डबल क्रोशिया डाल रही हूँ। तो देखिए उनचास चेन्स में उनचास डबल क्रोशिया बन जाएंगे और जो तीन चेन हमने एक्स्ट्रा ली थी उसका एक डबल क्रोशिया, तो टोटल पचास डबल क्रोशियाज हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये छो, छोटे मुकुट के लिए हमने देखा जाए तो उनचास प्लस थ्री चेन्स मतलब बावन चेन्स और पचास डबल क्रोशिया बनाए हैं। अगर आप चार नंबर का बना रहे हैं तो पचास डबल क्रोशिया की जगह छियालीस डबल क्रोशिया की अप्रोक्सीमेटली होगा। और अगर आप तीन नंबर की चेन तीन नंबर के लिए बना रहे हैं तो करीब आपके चालीस से बयालीस डबल क्रोशियाज होंगे। डबल क्रोशिया के काउंट दे रही हूं मैं आपको यहाँ पे। और यहाँ पे इस तरह से आप चार चार डबल क्रोशिया ऑलमोस्ट कम करते जाएंगे जैसे जैसे आपको छोटी कैप बनानी होगी। तो ये ऑलमोस्ट आइडिया है और इसको पूरी तरह से हम कैसे देखेंगे वो मैं आपको अभी बता दूंगी जब हम इसको सिलेंगे। तो यहाँ पे मैं उसको बताऊंगी। पहले मैं यहाँ पे ये सारे डबल क्रोशियाज डाल के मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे फर्स्ट राउंड जो है कंप्लीट कर दिया है, फिफ्टी डबल क्रोशियाज हो गए हैं। तो वर्क जो है कुछ इस तरह से दिख रहा है। अब यहाँ पे देखिए मैं एक चेन लेके धागे को कट कर दूंगी और ये धागा खींच दूंगी तो नोट लग जाएगी। तो यहाँ पे देखिए क्रोशिया निकाल दिया और सीधा धागे को खींच दिया तो नोट लग गई है। चेन पहले ले ली इस बार। तो इस तरह से यहाँ पे डार्क ब्लू कलर के धागे से हमारा काम जो है कंप्लीट हो गया है। अब ये देखिए हम लाइट ब्लू कलर के धागे से आगे का काम करेंगे। तो फ्रेंड्स अब हम लाइट ब्लू कलर का धागा जो है ज्वाइन देखिए इस तरफ करेंगे। जो हमारा पहला डबल क्रोशिया तीन चेन से बना था उसकी थर्ड चेन में मैं क्रोशिया हुक ऐड करूंगी। तो पहला डबल क्रोशिया हमने तीन चेन से बनाया था, तो उसकी थर्ड चेन में मैं क्रोशे हुक डाल रही हूँ। तो देखिए क्रोशे हुक ऐड कर लिया है। अब धागे को ऐड कर रही हूँ, एक चेन ले ली है। तो इस तरह से हमारा धागा जो है ऐड हो गया है। अब हम तीन चेन लेंगे, एक दो तीन, और इसको हम एक डबल क्रोशिया ही मानेंगे। अब देखिए जस्ट बगल वाली चेन में एक डबल क्रोशिया डालूंगी, जो पहली चेन है, सॉरी पहली चेन में तो हमने ऐड कर दिया था, सेकंड चेन में मैंने डबल क्रोशिया डाल दिया। इसी तरह से अगली चेन में भी डबल क्रोशिया डालूंगी और यहाँ पे भी मेरे इस राउंड में भी फिफ्टी डबल क्रोशियाज हो जाएंगे। नीचे फिफ्टी चेन है, फिफ्टी डबल क्रोशिया होके मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, सेकंड राउंड भी कंप्लीट हो गया है। अब थर्ड राउंड की तरफ प्रोसीड करेंगे। तो हमें कलर यही वाला लेना है। तो यहाँ पे हम देखिए तीन चेन लेंगे, वर्क को उल्टा कर देंगे। तो ये पहला डबल क्रोशिया बन गया है। जस्ट बगल वाली चेन में हम डबल क्रोशिया डालेंगे और नेक्स्ट चेन में भी डबल क्रोशिया डालेंगे। इस तरह से सारी चेन में हम डबल क्रोशिया डालते हुए थर्ड राउंड भी कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तीन राउंड जो हमारी स्ट्रिप के कंप्लीट हो गए हैं। अब मैं यहाँ पे धागे को कट करूंगी और एक चेन लगा के इसको नोट लगा दूंगी, तो ये सिक्योर हो जाएगा। तो ये स्ट्रिप जो है वो बनके तैयार हो गई है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये स्ट्रिप जो बनाई है ये पांच नंबर के लिए तो एकदम सही है। चार नंबर के लिए मैंने आपको बताया था कि हमें यहाँ पे नीचे चार चेन्स जो है कम करने हैं और चार डबल क्रोशिया कम करने हैं। ऐसे ही तीन नंबर के लिए बनाएंगे तो चार और चेनें कम करनी है या चार डबल क्रोशिया और कम करने हैं। तो इस तरह से चलेगा। अगर आप छोटे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए बना रहे हैं तीन या दो नंबर के लिए, तो आपको ये तीन लाइन की जगह दो ही लाइन बनानी होगी, और जीरो एक नंबर के लिए बना रहे हैं तो एक ही लाइन सफिशिएंट होगी। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने बता दिया आपको स्ट्रिप कैसे बनानी है। अब देखिए हम इसे चेक कैसे कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको बताया था कि स्ट्रिप कितनी लंबी होनी चाहिए, आपको एक आइडिया लग जाएगा। तो देखिए इस तरह से हम फोल्ड करेंगे और यहाँ पे ये जो चीज है हमको हम कोई मोड़ेंगे नहीं बिल्कुल भी, यहाँ पे इस तरह से रखेंगे और ऐसे ही ये वाली जो स्ट्रिप है इधर हम इस तरह से रखेंगे, ये रख के देखेंगे और ये हमारा जो है मुकुट का शेप आ जाएगा। तो इस तरह से मुकुट की शेप I और अब हम कान्हा जी को पहना के देख लेंगे। यहाँ पे कान्हा जी का जो सर है वो आ जाएगा इस तरह से। तो जब हम इसको पहनाएंगे तो हम देख लेंगे यहाँ पे यहाँ पे स्ट्रिप जो है थोड़ी बड़ी होगी तो चलेगा, क्योंकि पीछे से हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं। जो ये स्ट्रिप्स जो हमने यहाँ पे रखी है इसको हम यहाँ पे ना रख के थोड़ा सा आगे की तरफ रख सकते हैं। तो इस तरह से कैप जो है थोड़ी सी छोटी बन जाएगी।
ये जो चीज़ है हमारा ये छोटा बन जाएगा। तो इस तरह से एडजस्ट हो सकता है, बट आपको यहाँ पे ये पहना के देख लेनी है। आपके अगर कान्हा जी को एकदम परफेक्ट आएगी तो उसके बाद हम इसको सिलेंगे। तो एक बार फिर से मैं आपको बता देती हूँ ये हमने मुकुट की शेप कैसे दी है, पगड़ी की शेप इसको कैसे दी है। देखिए हमने इस तरह से इसको फोल्ड किया, फ्रंट साइड बाहर है और ये बैक साइड जो रॉन्ग साइड है वो अंदर की तरफ है। इस तरह से मैंने किया। ब्लू कलर जो डार्क ब्लू कलर है वो नीचे की तरफ रख रही हूँ और मैंने यहाँ पे इस स्ट्रिप का एंड जो है इस तरफ रखा और ये वाली स्ट्रिप का एंड जो है इस तरफ रखा है। तो इस तरह से दोनों एंड मैंने इस तरह से रखे और यहाँ पे ये पगड़ी बन जाती है। इसके बाद हम इसको सिलेंगे। तो सिलेंगे हम कैसे, जो पीछे हमने स्ट्रिप्स लगाई हैं इसके इस एंड से स्टार्ट करूंगी मैं सिलना और यहाँ तक सिलूंगी और फिर यहाँ पे मिडल में आ जाऊंगी। तो देखिए अब मैं सिलने जा रही हूँ। मैंने सुई में ये देखिए यहाँ पे लाइट ब्लू कलर का धागा जो है पिरो लिया है। यहाँ पे धागे को मैं ऐड कर रही हूँ। सुई में मैंने डबल धागा पिरोया हुआ है। अब देखिए मैं यहाँ से सिलने जाऊंगी, यहाँ तक आऊंगी और फिर बीच बीच में आ जाऊंगी। तो देखिए मैं सिलती जा रही हूँ, बहुत ही इजी है सिलने में। तो ये देखिए साइड में मैं आ गई हूँ। अब मैं वापस बीच में जाऊंगी। तो अब देखिए मिडल में मैं आ गई हूँ। अब देखिए हमें क्या करना है, ये जो चीज है यहाँ पे ये वाली चीज सिलनी है, तो यहाँ पे ये चीज हम सिलेंगे, यहाँ तक सिल लेंगे। तो कुछ इस तरह से हम सिलेंगे। तो ये देखिए मैं सिलती जा रही हूँ, बहुत ही इजी है सिलने में ये। यहाँ तक सिलने के बाद देखिए हम आगे की तरफ देखेंगे, पहले इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको सेट कर लिया है। अब देखिए हमें यहाँ पे इसकी ये चीज पूरी सिलनी है और ये जो गैप है ये हमें कवर करना है। ये पूरा यहाँ से सिल के और फिर मैं पीछे से बैक साइड से वापस यहाँ की तरफ आऊंगी और ये वाला जो गैप है ये भी सिल दूंगी। ये पूरा सिल के मैं आपको दिखाती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये पूरा स्टिच कर लिया है और यहाँ पे जो दो गैप थे वो भी जो है बिल्कुल फिल हो गए हैं। तो इस तरह से मैंने मुकुट को सिल के तैयार कर लिया है। इसकी पगड़ी है ये जो बिल्कुल तैयार है, बहुत ही अच्छी लग रही है। अब हम इसके दो एलिमेंट्स बनाएंगे, एक फेस और एक पीछे की कलगी। तो पहले हम फेस की तरफ प्रोसीड करते हैं। उसके लिए हम डार्क ब्लू कलर, जो ये वाला कलर है, यही वाला लेंगे। तो ये कैसे करेंगे हम बताते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये डार्क ब्लू कलर का धागा जो है क्रोशिया में ऐड कर लूंगी। तो इस तरह से ये ऐड कर लिया। मैं चार चेन लूंगी, एक दो तीन चार। अब हमें यहाँ पे लूप क्रिएट करना है, तो फर्स्ट चेन में मैं क्रोशे हुक डालूंगी। फर्स्ट चेन, जो फर्स्ट चेन ली है उसमें मैं क्रोशे हुक डाल रही हूँ, धागे को निकालूंगी और सीधा इसमें से निकाल दूंगी। तो ये स्लिप स्टिच से ज्वाइन हो गया है और हमारा एक लूप क्रिएट हो गया है, जो कि मैं अभी आपको उंगली से कोशिश करूंगी दिखाने की। तो देखिए थोड़ी सी उंगली जो है इसमें दिख रही है, तो ये हमारा एक लूप क्रिएट हो गया है। अब इसके बाद देखिए हमें यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया से काम करना है। तो हम कैसे करेंगे, सबसे पहले हम चार चेन लेंगे, एक दो तीन चार। ये चार चेन जो है ये ट्रिपल क्रोशिया की हाइट की है और हम इसको एक ट्रिपल क्रोशिया ही मानेंगे। अब देखिए इसके बाद हमें ट्रिपल क्रोशिया डालने लूप में। तो ट्रिपल क्रोशिया कैसे डालते हैं, क्रोशिया में एक फंदा है, इस तरह से दो कर लिए और ये तीन कर लिए, तो टोटल तीन फंदे कर लूंगी। अब लूप में क्रोशिया डालूंगी, तो ये लूप में डाला है, किसी चेन में नहीं डाला है। धागे को निकालूंगी तो क्रोशिया में चार फंदे हो गए। देखिए ये चार फंदे हो गए। शुरू के दो फंदे एक साथ लूंगी और उनका इस तरह से निकाल दूंगी, तो तीन फंदे रह जाएंगे। अब फिर से दो फंदे को एक कर दूंगी, अब फिर से दो फंदों को एक कर दूंगी। तो इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया बन गया है। नेक्स्ट ट्रिपल क्रोशिया डाल रही हूँ, लूप में ही डालूंगी। तीन फंदे किए, लूप में से धागा निकाला, चार का तीन किया, तीन का दो, दो का एक। तो इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया यहाँ पे लूप में बनाती जाऊंगी। करीब यहाँ पे पंद्रह सोलह ट्रिपल क्रोशियाज आएंगे, ये डाल के आपको दिखाती हूँ। पर फ्रेंड्स अगर आप ये छोटे मुकुट के लिए बना रहे हैं, छोटे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए मुकुट बना रहे हैं, तो उसके लिए फेस छोटा होगा। तो ये फेस हमारा बन रहा है, ये मैं ट्रिपल क्रोशिया से बना रही हूँ, तो आपको डबल क्रोशिया से बनाना होगा छोटा फेस। तो ये पूरा राउंड करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे फिफ्टीन ट्रिपल क्रोशिया डाल लिए हैं। अब देखिए जो पहला डबल पहला ट्रिपल क्रोशिया था वो हमने चार चेन से बनाया था, उसकी चौथी चेन में मैं यहाँ पे क्रोशिया डाल रही हूँ, धागे को निकालूंगी और स्लिप स्टिच से इसको ऐड कर दूंगी, ज्वाइन कर दूंगी। तो यहाँ पे देखिए ये सर्कल बन जाएगा इस तरह से। अब मैं धागे को कट करूंगी।
और एक चेन लगा के इसको नोट लगा दूंगी। तो इस तरह से देखिए एक सर्कल जो है बनके रेडी हो गया है। अब फ्रेंड्स हमें ग्रीन कलर से काम करना है जो कि ड्रेस की मैचिंग का है, तो इससे कैसे काम करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम ग्रीन कलर के धागे से काम करेंगे। तो क्रोशिया देखिए, जहां पे मैंने ब्लू कलर का धागा कट किया था उससे नेक्स्ट चेन में मैंने क्रोशिया डाल लिया है। ग्रीन कलर का धागा उसमें ऐड करूंगी, एक चेन ले ली है। तो इस तरह से धागा जो है ऐड हो गया है। अब मैं दो चेन लूंगी, एक दो। ये दो चेन जो है हाफ डबल क्रोशिया की हाइट की होती है और हम इसको एक हाफ डबल क्रोशिया ही मानेंगे। अब फ्रेंड्स इसी चेन में मुझे डबल क्रोशिया डालना है जिसमें मैंने धागे को ऐड किया है। तो यहाँ पे मैं डबल क्रोशिया डाल रही हूँ। अब इसके बाद इसी चेन में मुझे हाफ डबल क्रोशिया डालना है। अब हाफ डबल क्रोशिया मैं आपको बता देती हूँ कैसे डलता है। क्रोशिया में इस तरह से दो फंदे किए, इसी चेन में डाला धागे को, क्रोशिया को धागा निकाला, तीन फंदे हो गए। अब तीन का डायरेक्ट एक कर दूंगी तो ये हाफ डबल क्रोशिया होता है। तो डबल क्रोशिया और हाफ डबल क्रोशिया में बस यही डिफरेंस होता है कि हम तीन का दो, दो का एक डबल क्रोशिया में करते हैं और हाफ डबल क्रोशिया में तीन का एक कर देते हैं। अब फ्रेंड्स नेक्स्ट चेन जो है मैं स्किप करूंगी, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट चेन स्किप करके उससे नेक्स्ट चेन में हाफ डबल क्रोशिया डालूंगी। तो डायरेक्ट तीन का एक कर दिया। अब इसी चेन में डबल क्रोशिया डालूंगी। अब इसी चेन में हाफ डबल क्रोशिया डालूंगी। तो अब देखिए क्रोशिया में फिर से दो फंदे कर लूंगी, एक फंदा है। अब एक चेन छोड़ के नेक्स्ट चेन में हाफ डबल क्रोशिया डाल रही हूं। अब उसमें डबल क्रोशिया डालूंगी और फिर हाफ डबल क्रोशिया डालूंगी। अब मैं धागे को कट कर लूंगी और एक चेन लगा के, चेन बना के नोट लगा लूंगी। तो ये देखिए वर्क जो है कुछ इस तरह से दिखेगा। अब इसके बाद हमें इसकी चोंच बनानी है जो कि मैं येलो कलर के धागे से बनाऊंगी।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, येलो कलर का धागा ले लिया है जो कि ड्रेस की मैचिंग का है। और इसके बाद देखिए क्रोशिया हुक हमें कहाँ डालना है, तो ये हम एकदम सीधा पकड़ेंगे ताकि ये एकदम टॉप पे हो जाए। अब यहाँ पे बीचों बीच नीचे जो हमने ट्रिपल क्रोशिया डाले हुए हैं, ऊपर वाले नहीं, नीचे वाली साइड पे जो ट्रिपल क्रोशिया है, एक ट्रिपल क्रोशिया को हम उठा लेंगे। तो एकदम मिडल का होना चाहिए क्योंकि वहीं पे हमारी चोंच बनेगी। तो इस तरह से एक ट्रिपल क्रोशिया पूरा का पूरा मैंने उठा लिया, कोई चेन नहीं है। ये पूरा जो ट्रिपल क्रोशिया है, ये एक ट्रिपल क्रोशिया मैंने इस तरह से उठा लिया है। अब यहाँ पे क्रोशिया हुक ऐड कर दिया। अब यहीं से हम अपना वर्क स्टार्ट करेंगे।
अब फ्रेंड्स हम येलो कलर का धागा इसमें ऐड करेंगे, एक चेन ले लेंगे। अब इसके बाद हम दो चेन और लेंगे तो टोटल हमारी तीन चेन हो जाएंगी। अब इसके बाद जो मिडल वाली चेन है उसमें हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। तो देखिए येलो कलर वाली जो तीन चेन ली है उसकी मिडल चेन में हम सिंगल क्रोशिया कर रहे हैं।
अब जो फर्स्ट चेन है उसमें भी हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। तो इस तरह से हमने सिंगल क्रोशिया कर दिया है। अब नीचे जहां पे हमने ये वर्क स्टार्ट किया था, ये पूरा जो ट्रिपल क्रोशिया उठाया था उसी को पूरे को उठाएंगे और यहाँ पे हम स्लिप स्टिच से इसको ऐड कर देंगे। और अब हम धागे को कट करेंगे और एक चेन लगा के मैं इसको पक्का कर दूंगी।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने चेन लगा दी है। अब इसके बाद ये जो धागे हैं ये पीछे की तरफ ले आऊंगी। तो ये चोंच जो है हमारी खड़ी रहेगी। तो देखिए इस तरह से पीछे की तरफ ले आई हूँ। तो अब ये चोंच जो है हमारी खड़ी रहेगी और ये बहुत ही अच्छा लुक आएगा। तो इस तरह से फेस बनके तैयार हो गया है। अब यहाँ पे हम दो मोती से इसकी आंखें भी बना देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी फिनिशिंग कर दी और बहुत ही प्यारा लगने लग गया है। इसकी आंखें हम बाद में लगा देंगे। अब हम इसकी कलगी की तरफ प्रोसीड करेंगे। उसके लिए मैं डार्क ब्लू कलर की ऊन जो है क्रोशिया में ऐड कर लूंगी।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने क्रोशे हुक में धागा जो है ऐड कर लिया है। अब मैं यहाँ पे एक चेन लूंगी। तो ये पहली चेन को मैं पकड़ लूंगी क्योंकि इसमें ही हम सारा वर्क करेंगे। और इसके बाद मैं अब तीन चेन लूंगी, एक दो तीन। ये तीन चेन हमने इसलिए लिए क्योंकि ये डबल क्रोशिया की हाइट की होती है और इसको हम एक डबल क्रोशिया ही काउंट करेंगे। अब जो पहली चेन बनाई है उसमें मैं डबल क्रोशिया डालूंगी। तो इस तरह से मैं डबल क्रोशिया डाल रही हूँ। अब दो डबल क्रोशिया हो गए हैं। अब तीसरा डबल क्रोशिया भी इसी चेन में डाल रही हूँ और इस तरह से सेवन डबल क्रोशियाज जो है इस चेन में डाल के आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सेवन डबल क्रोशियाज डाल लिए और ये फर्स्ट राउंड जो है कंप्लीट हो गया है। अब सेकंड राउंड के लिए हम तीन चेन लेंगे। ये सेमी सर्कल की शेप आ जाएगी। सेकंड राउंड की तरफ स्टार्ट कर दिया हमने, तीन चेन लेके वर्क को उल्टा किया। अब इसकी जस्ट बगल वाली चेन में डबल क्रोशिया डालूंगी। तो ये हो गया, इस चेन में हमारे दो डबल क्रोशिया हो गए हैं। अब नेक्स्ट चेन में दो डबल क्रोशिया डालूंगी, इससे नेक्स्ट चेन में भी दो डबल क्रोशिया डालूंगी। और फ्रेंड्स हर चेन में दो दो डबल क्रोशिया डालते हुए ये राउंड भी कंप्लीट करूंगी। तो ये देखिए सेकंड राउंड भी हमारी कलगी का कंप्लीट हो गया है। अब मैं धागे को कट करूंगी और एक चेन ले लूंगी। तो यहाँ पे डार्क ब्लू कलर की ऊन से हमारा धागे ये जो है काम कंप्लीट हो गया है। अब फ्रेंड्स मैं लाइट ब्लू कलर का धागा ऐड करूंगी। तो देखिए राइट साइड में जो हमारा पहला डबल क्रोशिया था जो तीन चेन से बना था उसकी थर्ड चेन में मैं इसको ऐड करूंगी।
तो देखिए क्रोशिया हुक इस तरह से मैंने ऐड कर लिया है। अब मैं धागे को ऐड कर लूंगी। तो इस तरह से मैंने ये भी ऐड कर लिया है। अब मैं तीन चेन लूंगी। तो इस तरह से अब इसी चेन में जहां पे मैंने धागा ऐड किया उसी में मैं डबल क्रोशिया डाल दूंगी। तो एक चेन में हमारे दो डबल क्रोशिया हो गए हैं। अब नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया डालूंगी, इससे नेक्स्ट चेन में दो डबल क्रोशिया डालूंगी, इससे नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया डालूंगी। तो इस तरह से एक दो एक दो करके ये राउंड जो है कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। तो अब देखिए फ्रेंड्स, ये थर्ड राउंड कंप्लीट हो गया, धागे को कट कर लिया है। अब हम ग्रीन कलर की ऊन से काम करेंगे। अब फ्रेंड्स हम धागा कहाँ ऐड करेंगे, तो ये वाली जो साइड है इसमें हमने फर्स्ट डबल क्रोशिया जो है तीन चेन से बनाया था, तो उसकी थर्ड चेन में मैं क्रोशिया हुक डालूंगी। तो यहाँ पे मैं अपना धागा जो है ऐड कर दूंगी, तीन चेन लूंगी और ये एक डबल क्रोशिया ही हो गया है। तो इस वाली चेन में फर्स्ट जो चेन है इसमें हमने एक ही डबल क्रोशिया डाल रहे हैं और जो लास्ट वाली चेन होगी उसमें भी हम एक डबल क्रोशिया डालेंगे। उसके अलावा देखिए हम कैसे वर्क करेंगे। सेकंड चेन में मैं डबल क्रोशिया डालूंगी। अब यहाँ पे इसके टॉप पे मैं अपना अंगूठा रख लूंगी, जो सेकंड डबल क्रोशिया है उसके टॉप पे मैं अपना अंगूठा रख लूंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सेकंड डबल क्रोशिया है उसके टॉप पे मैंने अंगूठा रख लिया है। अब मैं यहाँ पे पर्ल बनाऊंगी, तो तीन चेन लूंगी, एक दो तीन। अब देखिए जहां पे मैंने अंगूठा रखा है उसके दो फंदे, वहां से मैं दो फंदे उठा लूंगी और यहाँ पे मैं धागे को निकालूंगी और स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर दूंगी। तो इस तरह से एक पर्ल बन जाएगा जो कि अभी अच्छे से विजिबल नहीं होगा, बट हम पहले नीचे इसी चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब तो सेम चेन में हमने क्या किया, एक डबल क्रोशिया बनाया, फिर पर्ल बनाया और फिर एक डबल क्रोशिया बनाया। तो इस तरह से पर्ल दिखेगा। अब नेक्स्ट चेन में मैं जाऊंगी, डबल क्रोशिया बनाऊंगी। कोई भी चेन स्किप नहीं करनी है हमें। तो नेक्स्ट चेन में मैंने डबल क्रोशिया बनाया। अब फिर से टॉप पे मैं हाथ रख दूंगी, अंगूठा रख दूंगी, तीन चेन लूंगी, जहां पे अंगूठा रखा है वहां पे दोनों फंदे उठा लूंगी और एक स्लिप स्टिच से इसको कर दूंगी, तो ये पर्ल बन जाएगा। अब इसी चेन में मैं डबल क्रोशिया बनाऊंगी।
अब नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बनाऊंगी और इसी तरह से मैं हर चेन में ये पर्ल का काम करूंगी। और लास्ट चेन में मुझे पर्ल नहीं बनाना है, वहां पे सिर्फ एक डबल क्रोशिया बना के मैं धागे को कट करके आपको दिखाती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, कलगी जो है बनके रेडी हो गई है। मैंने धागे को कट भी कर लिया है। अब इसके बाद देखिए हमारे पास ये तीन एलिमेंट्स जो है बन गए हैं। अब हमें इसको ज्वाइन करना है, कैसे करेंगे? ये जो हमारी पगड़ी है इस पे मैं फेस लगाऊंगी आगे की तरफ और इसको सिल के मैं ये फेस लगा दूंगी और पीछे की तरफ हम ये वाली कलगी लगाएंगे। तो ये इस तरह से सिल दूंगी मैं पूरे को और ये सिल के मैं आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे मुकुट की कलगी सिल दी है और मुकुट पे यहाँ पे फेस भी सिल दिया है पीकॉक का, तो बहुत ही प्यारा लग रहा है, आप देख सकते हैं। मुकुट का फेस जो है इस पे जो चोंच है वो आगे की तरफ निकली हुई है, बिल्कुल थ्री डी बनी है, तो बहुत ही ज्यादा अच्छा लुक दे रहा है। अब यहाँ पे हम इसकी आंख भी लगा देंगे और ये पीछे कलगी देखिए, ये भी मैंने स्टिच किया तो बहुत ही प्यारा लुक दे रहा है। और आप ये देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसकी फिनिशिंग कर दी है। अब मैं इसको पूरे को डेकोरेट करके आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मुकुट को मैंने डेकोरेट कर दिया है। यहाँ पे सिल्वर नग लगाए हैं, यहाँ पे देखिए मोती का यूज किया है, हाफ कट मोती से डेकोरेट किया है। और इसका फेस देखिए बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है। चोंच जो है खिल के आई थी, उसके बाद हमने दो आंखें लगाई, यहाँ पे सिल्वर नग की जो लेस है उससे हमने इसका मुंह जो है डेकोरेट कर दिया, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे भी सिल्वर नग लगा दिए हैं और यहाँ पे भी मैंने पूरा सिल्वर नग से डेकोरेट किया है। तो मुकुट जो है बहुत ही ज्यादा प्यारा लग रहा है, बहुत ही डिफरेंट मुकुट बना है। तो आप जल्दी से क्रोशिया उठा के मुकुट बनाइए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है, मुकुट पसंद आता है, तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर कीजिए, कमेंट करके हमें जरूर बताइए कि आपको हमारे सिखाने का तरीका कैसा लग रहा है। और अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मांग सकते हैं। Thank you friends, Radhe Radhe.